हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज की वीडियो Motor Vehicle Act 1988 के सेक्शन 177 के बारे में है। जब कभी पुलिस किसी गाड़ी पर Traffic रूल्स तोड़ने पर चालान करती है तो Motor Vehicle Act 1988 के अंदर करती है। Motor Vehicle Act 1988 में पारित किया गया था। 1988 के मोटर वाहन अधिनियम में 14 अध्याय यानी 14 चैप्टर्स हैं, दो अनुसूचियां हैं और 217 धाराएं हैं। ये Motor Vehicle Act ड्राइवर के ड्राइविंग लाइसेंस, Motor Vehicle के रजिस्ट्रेशन, इंश्योरेंस, Motor Vehicle के परमिट और Traffic रूल्स, Motor Vehicle के इंश्योरेंस और पेनाल्टी, इन सब के बारे में Motor Vehicle Act बात करता है। जो नया Motor Vehicle Act है वो 1 अप्रैल 2023 से लागू हो चुका है। इस नए Motor Vehicle Act के अनुसार जो गाड़ियां 15 साल पुरानी पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियां हैं उन सभी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है 15 साल के अंदर। Motor Vehicle Act 1988 का सेक्शन 177 जो कि general provision for punishment of offences के बारे में है, ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी ये चालान होता है तो सेक्शन 177 के अंदर देखा गया है। इसके अनुसार यदि किसी दंड के लिए कोई जुर्माना राशि नहीं बताई गई है तो पहले अपराध पर जुर्माना एक सौ रुपये यानी कि सौ रुपये और उसके अगली बार भी वही अपराध करता है तो वो जुर्माना राशि 300 कर दी जाती है। लेकिन 1 सितंबर 2019 को Traffic फाइन्स की नई लिस्ट आई है। इसके अनुसार पहली बार कोई पनिशमेंट किया करता है तो उस पर पाँच सौ रुपये फ़ाइन है और वही गलती अगर दोबारा की जाती है तो उस पर फ़ाइन एक हज़ार रुपये का हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। Thanks for watching. अगर आपको Traffic फाइन्स से जुड़ी कुछ और जानकारी चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।